RPSC Assistant Professor और टारगेटेड स्कोर। साथियों, अमूमन क्वेरी आती है कि sir RPSC Assistant Professor Mathematics के लिए टारगेटेड सेफ स्कोर कितना रखें ताकि अपना सिलेक्शन श्योर हो जाए, कितना स्कोर करें कि सिलेक्शन की गारंटी हो जाए और इंटरव्यू के में भी मार्क्स की दरकार कम, कम पड़े। अगर इंटरव्यू में भी 19-20 मिल जाए, मतलब अगर इंटरव्यू में भी कम मार्क्स मिल जाए तो भी आप अपने आप को सेफ जोन में हासिल रख सको। इसके लिए टारगेटेड स्कोर कितना है, इन सब मुद्दों पर चर्चा करेंगे। साथियों, टारगेटेड स्कोर और टाइम दोनों की बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसके अकॉर्डिंग ही आप अपनी तैयारी को मैनेज कर पाते हो। सपोज कीजिए आपको यहाँ से जाना है दिल्ली और टारगेट मिल गया दिल्ली, लेकिन कब जाना है, अगर आपको बोल दे कि परसों जाना है तो उसके अनुसार आप अपनी रणनीति बनाओगे कि आप बाई प्लेन जाओगे, बाई ट्रेन जाओगे, बाई बस जाओगे, बाई कार जाओगे, और कब जाना है उसके अनुसार। सपोज कीजिए आपको कार से जाना है तो आप कार की स्पीड भी आपके टारगेट और टारगेट को के बीच का जो टाइम है उसके अकॉर्डिंग रखोगे। तो कुल मिलाकर है, अगर आपके पास टारगेट मिल जाए और टाइम ड्यूरेशन मिल जाए कि आपके पास ये टारगेट है और ये टाइम ड्यूरेशन है, इस टाइम ड्यूरेशन में आपको इस टारगेट को हासिल करना है, तो आप अपनी रणनीति है उसके अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हो। तो इस वीडियो में डेफिनेटली मैं असिस्टेंट प्रोफेसर मैथमेटिक्स के लिए आपको टारगेटेड सेफ स्कोर बता दूंगा कि अगर इतना कर लोगे तो डेफिनेटली अगर इंटरव्यू में थोड़ा बहुत कम भी मार्क्स मिल जाएंगे तो भी आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा। My dear students, आपके लिए प्लस पॉइंट ये है कि RPSC ट्रैक पे है, RPSC डिले नहीं कर रही है। और दूसरी बात ये कि आपके पोस्ट है वो है 54 शायद, I think 53 या 54 जो भी है, पोस्ट भी अच्छी खासी है, राइट। इससे पहले मैं इसके बारे में जानूं, आपको टारगेटेड स्कोर बताऊं, आपको हमारे वाली कट ऑफ बता दूं जो हमारे टाइम में कित, कितनी क्या कट ऑफ रही थी। साथियों, ये हमारी कट ऑफ है। ये जो कट ऑफ आप देख पा रहे हो, हमारी टेस्ट सीरीज भी चलती है, हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है, उस पर ज्वाइन कर सकते हो, मात्र 999 में है, राइट। बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइन कर चुके हैं। My dear students, आपको मैं थोड़े कट ऑफ बता देता हूँ। ये जो कट ऑफ है, एक बार इसका आप एनालिसिस कर लीजिएगा, एक बार वीडियो पॉज करके देख लीजिए। लेकिन ये जो कट ऑफ है इसमें आपको ये जो इंटरव्यू के मार्क्स शामिल है, ये जो फाइनल कट ऑफ है इसमें इंटरव्यू के मार्क्स शामिल है। जनरल की कट ऑफ है, देखो एक सत्रह नंबर पे भी है, ये विडो सो विडो कैटेगरी से है, इसको रहने दीजिए, राइट। 141, जस्ट वन मिनट, 141, 141 किसकी है? जनरल की है। मान लीजिए इसको स्कोर कितना मिला, जस्ट वन मिनट, जनरल की है 141 विद इंटरव्यू है, विदाउट इंटरव्यू नहीं है, इंटरव्यू सहित है। दिस मीन्स अगर इंटरव्यू में नॉर्मल 15 टू 16 एवरेज मार्क्स मिलते हैं तो इसका स्कोर कितना है 125, किसके? जनरल के लिए। ओबीसी देख लो, ओबीसी में ज़्यादा फर्क नहीं है, 138। ओबीसी क्या है 138। इंटरव्यू में एवरेज मार्क्स ही मिलते हैं, ऐसा नहीं होता कि एक को 20 दे दिया एक को 5 दे दिया। माय डियर फ्रेंड्स, ऐसा नहीं होता है, इस गलत फहमी में मत रहिएगा। यही मान के चलते हैं 15 टू 16 एवरेज मार्क्स रहे तो 15 टू 16 मैक्सिमम रहते हैं, राइट। मैं मान के चल रहा हूँ इसको आप 15 टू 16 से ले को न मानो तो, तो 13 टू 15 मान लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मान लीजिए इनको एवरेज मार्क्स मिले हैं लगभग 13 मिले हैं, राइट, या 15 मिले हैं मान लो, तो कितना हो गया 123। स्कोर किसका है? ये है माय डियर फ्रेंड्स रिटर्न का स्कोर किसका है? रिटर्न का। अरे कहाँ चला गया, जस्ट वन मिनट। जनरल है, मैं मान के चल रहा हूं 125 प्लस लगभग 13 टू 15, 15, 125, 126, तो 141 आया है। ओबीसी का है, ओबीसी मान के चल रहा हूं 123 प्लस 15, लगभग 15 है। देखो ये हम अप्रोक्सीमेट जो कैलकुलेट कर रहे हैं, एग्जैक्ट नहीं है, ताकि हम अपना टारगेट स्कोर डिसाइड कर सकें, अपना टारगेट डिसाइड कर सकें। टाइम ड्यूरेशन का तो पता है, टाइम ड्यूरेशन आपके पास 50 डेज है, राइट। तो ओबीसी है तो 123 या 125 प्लस स्कोर आपको लाना ही पड़ेगा किसमें, रिटर्न में, अगर सिलेक्शन चाहिए तो। फ्रेंड्स ये सब चीज़ है, ये ये पेपर लेवल पर भी डिपेंड करती है। अगर आपका पेपर लेवल है थोड़ा हार्ड आ गया, टफ आ गया, वेरी कर सकता है। लेकिन अगर पेपर लेवल है अगर मॉडरेट आता है तो मॉडरेट कंडीशन में कितना सेफ स्कोर है उस पर हम चर्चा कर रहे हैं, राइट। इसको जनरल मत मानिएगा, तो एवरेज कंडीशन है। अगर पेपर का लेवल बहुत ज़्यादा खतरनाक भी नहीं आया, बहुत ईजी भी नहीं आया, देन इस स्कोर पे हम चर्चा कर रहे हैं। तो जनरल की मानो तो 126 या 130 मान लो। माय डियर फ्रेंड्स, कंपटीशन बढ़ गया है। अगर आप 130 का टारगेट लेकर चलोगे तो 125 ही आएंगे, राइट। इतना ही कन्फर्म मानिए, क्योंकि जो भी हम टारगेट लेकर चलते हैं 100% अचीव नहीं होता है, तो डेफिनेटली टारगेट थोड़ा ज़्यादा ही लेकर चलें, तो अगर 19-20 पे रहे तो अपन कम से कम पीछे तो न रहें, राइट। ये देख लीजिएगा पिछली कट ऑफ है, बाकी एस सी एस टी है वो भी देख लीजिएगा। मैं मेनली जनरल और ओबीसी की बात करूंगा।
राइट। जस्ट वन मिनट, अब देखना एक बार आप टारगेट जनरल के लिए मैंने क्या बोलता है, रिटर्न में इंटरव्यू छोड़ दीजिए, इंटरव्यू बाद की बात है, इंटरव्यू का भी पूरा बता देंगे। 130 प्लस मैं माय डियर फ्रेंड्स उसकी बात कर रहा हूं, किसकी, सेफ स्कोर की। अगर सेफ स्कोर चाहिए तो उसकी बात कर रहा हूं मैं, राइट। 130 प्लस किसके, जनरल के लिए। ओबीसी 125 प्लस, अगर इससे नीचे है तो मैं ये नहीं कहूंगा सिलेक्शन नहीं होगा, वो अपने आप को सेफ स्कोर में नहीं मान सकता, वो अपने आप को बाउंड्री पर मानेगा, राइट। थोड़ी सी सीट ज़्यादा है तो, लेकिन कंपटीशन भी बढ़ गया है, पिछली बार जो रहे हैं वो भी इस बार दौड़ में है, राइट। तो उनको आप हल्के में आके मत चलिए। चलिए अब देखो, पेपर फर्स्ट है 75 का आएगा, पेपर सेकंड है जो पीजी पार्ट है 75 का, ये 50 का आएगा। ये जीके वाला राजस्थान जीके, अगर राजस्थान जीके में आपका 25 प्लस स्कोर नहीं हुआ तो आप वैसे ही बाहर है। क्यों? आपके सब्जेक्ट एक्सपर्ट है, जो सब्जेक्ट का पेपर दे रहे हैं वो सभी जेआरएफ है, नेट है, तो definitely knowledge point of view से आपसे 19-20 का फर्क हो सकता है, ज़्यादा गैप नहीं होगा, राइट। इसमें आप मैक्सिमम 3 टू 5 मार्क्स का डिस्टेंस कर पाओ, डिफरेंस कर पाओगे। इसमें भी 3 टू 5 का डिफरेंस कर सकोगे, गैप दे सकोगे। जीके ऐसा चीज़ है, अगर इसमें पिछड़ गए तो सिलेक्शन होना पॉसिबल नहीं होगा। तो जीके में जिसका 25 प्लस नहीं आया वो बाहर हो गया ऑटोमेटिक, तो इस पर विशेष फोकस कीजिएगा। अब देखो ये यूजी पार्ट है और ये पीजी पार्ट है। पीजी पार्ट थोड़ा सा टफ पड़ता है, स्पेशली उनके लिए जो हमारी तरह है आउट ऑफ राजस्थान स्टडी करके आए हैं, राइट। अगर राजस्थान में स्टडी किया है तो आपके लिए थोड़ा इजी रहेगा, लेकिन B H U, D U, J N U, H C U, I I T से पढ़कर आए हैं तो काफ़ी हैवी होगा। मैं बी एच यू से था तो मेरे लिए काफ़ी मुश्किल मुश्किल था सेकंड पेपर को तैयार करना, राइट। इसको आप अच्छे से तैयार करोगे तो 50 स्कोर, 50 प्लस स्कोर इजीली कर सकोगे, इजीली। अगर हमारी टेस्ट सीरीज और पीवाईक्यू अगर उनको भी ढंग से प्रैक्टिस कर लोगे ना तो आप टाइम भी मैनेज कर लोगे, राइट, और फर्स्ट पेपर में है अच्छा खासा स्कोर कर सकोगे। बात पेपर सेकंड की है, पेपर सेकंड में क्वेश्चन फिक्स है, पेपर फर्स्ट में भी क्वेश्चन फिक्स है। RPSC पैटर्न जिस प्रकार से चल रहा है उस प्रकार से हमने टेस्ट सीरीज भी उसी प्रकार डिजाइन की है। फर्स्ट में भी आपको ट्वेंटी फिफ्टी प्लस स्कोर करना है और इसमें भी आपको 50 प्लस स्कोर करना है। अगर सपोज कीजिए इसमें आपके पचपन छप्पन आ जाए और इसमें 45 आ जाए, कुल मिलाकर क्या इन दोनों में आपको 100 प्लस स्कोर करना है, दोनों को मिला करके। आप किस प्रकार करते हो वो आप अपनी तैयारी है, अपनी रणनीति है, उसके अकॉर्डिंग मैनेज कर लीजिए।
फर्स्ट और सेकंड दोनों को मिलाकर हंड्रेड प्लस स्कोर आपको हर हालत में करना है। ओबीसी वाले हो तो, जनरल वाले हो तो जनरल के लिए आपको बता दूं, आपको अगर पेपर एवरेज आता है तो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों को मिलाकर के आपको वन एक सौ पाँच नंबर एटलीस्ट लाने ही होंगे हर हालत में। कभी अगर आप जीके में 25 स्कोर प्लस स्कोर कर पाते हो तो, तो कहने का मतलब है आपके पास लगभग 50 डेज हैं और टारगेटेड स्कोर क्या है आपका है 130 प्लस स्कोर है। जितना ज़्यादा कर सको आपकी भलाई है, रैंक बढ़िया आएगी, रैंक बढ़िया आएगी तो आसपास के डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग मिल जाएगी। जैसे मेरी रैंक बढ़िया थी तो मेरे को पड़ोसी डिस्ट्रिक्ट चूरू में ही पोस्टिंग मिल गई, राइट। तो 130 प्लस इंक्लूडिंग जीके विदाउट इंटरव्यू आपके लिए मैं सेफ स्कोर मान सकता हूं। अगर RPSC का पेपर है मॉडरेट लेवल का आता है तो, अगर मॉडरेट नहीं आता देन उसके अकॉर्डिंग कुछ नहीं कहा जा सकता, कुछ स्पेसिफिक कंडीशन होती है उसमें फिर वेरी कर सकता है, लेकिन हम मॉडरेट ही मान के चलेंगे, उसके अनुसार ये रहेगा। कैसे भी तैयारी कर लो, ये स्कोर लाना पड़ेगा आपको। आपके पास 50 डेज है, आप अपनी तैयारी को कैसे मैनेज करते हो वो आप पे डिपेंड करता है। तो आई होप मेरे इस वीडियो को देखने के बाद में आपका कुछ माइंडसेट है वो कुछ क्लियर हुआ होगा। फिर भी मन में कोई शंका रह जाए, डाउट रह जाए, द्वंद्व रह जाए तो कमेंट सेक्शन मेरे मित्रों के लिए खुला है, आप यहाँ पूछ सकते हो। असिस्टेंट प्रोफेसर मैथमेटिक्स के लिए हमारी टेस्ट सीरीज चलती है मात्र 999, जो एक मात्र एस्पिरेंट फ्रेंडली प्राइस है। सेकंड पेपर का मैं दावे के साथ कह सकता हूं इस टेस्ट सीरीज के बाहर क्वेश्चन जाने की संभावना कोई गलती से बनती है। लगभग मेरा जो जिस प्रकार से मैं मेहनत कर रहा हूं, RPSC पैटर्न को देख रहा हूं, क्वेश्चन इसमें से इधर उधर 19-20 का फर्क रह सकता है, इसके उधर उधर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर टेस्ट सीरीज अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो सेकंड पेपर हो चाहे फर्स्ट पेपर हो, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी शामिल कर रहा हूं। मेरा टारगेट रहेगा कि लगभग जो पेपर आएगा वो इस क्वेश्चन के इर्द गिर्द ही आएगा, राइट। तो अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। मात्र 999 हमने फीस रखी है ताकि हर बंदा अफोर्ड कर सके। क्वेरी हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद।